प्लॉड लाइट्स जली हुई है क्या हम बल्ले बाजों से उम्मीद कर सकते हैं कि थोड़ी आतिश बाजियां देखने को मिलें पिछ एक दम सपाट नजर आती है बैटिंग फ्रेंडली है याने की बोल तॉस का समय हो गया है और कप्तान अम्पायर मैदान पर हैद्स चुना है कप्तान ने एंड हैद्स इटेस बैटिंग फर्स बड़ी आडवांटेज है बड़े स्कोर में तबदील करना चाहेंगे इस एडवांटेज पर प्राखच भड़ा हुआ ये मैदान दोनों ही टीम्स हैं तयार तो फिर देखते हैं आज कौन मारेगा बाजी अज आज अच्छा तो अंजाम अच्छा आज उम्मीद यही है कि सलामी जोड़ी करेंगे अच्छे तरीके से आगास कप्तान ने मीडियम पेसर को गुलाया है अटैक पर पावपले का समय है याने की पाव़फुल क्रिकेट का समय है बल्ले बाजों के लिए वाड़ से इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन हमेरे दोस्ट ओवर की आखरी गेन देख कर गई है चौका बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया होगा बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आक्रमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा ओन साइड की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे मैदान पर नए है जनाब ये पैबिलियन से सेट होकर आए है चौके से शुरुआ बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आक्रमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डंस टंस के उपर एक और नो बॉल ये एक्स्ट्रास बाद में बहुत महंगे पड़ेंगे इस टीम को समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का टाइम खूबसूरत गेंद हवा में तैरती हुई नजर आईए इस बाल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुम्किन हमेरे दोस्त स्मैश्ट कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शॉट चौका बल्लेबाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आक्रमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा इस बाद बड़े शॉट का फ्रयास थड़ा नाजुक हातों से खेला ओनसाइड की दिशा में और कितना साधारन फील्डिंग और रन मिलेंगे बल्लेबाजी टीम को चतुराई से की है गेंदबाजी बल्लेबाज को रखता है खामोश और डॉट गेंग ओनसाइड की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे ये दो बहुती साधारन सी फील्डिंग है एक्स्ट्रा रन दिये जा रहे हैं चौक्य के साथ ओवर समा बल्लेबाजी टीम के लिए एक बड़िया ओवर बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आक्मन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा बल्लेबाजी की टेक्स्ट्बुक नई लिख रहे हैं ये जनाब अविश्कार किया है नया शॉट इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन हमेरे दोस्त फ्रैकिंग शॉट नहीं सीदी दरार उसमें से बटोली है पूरे चार्ट बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आक्मन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा पिक्चर पर्फेक्ट शॉट बढ़िया जज़्जमेंट तेज रनिंग पढ़िया रंग बटोरा बल्ले बाजोने ये तो थोड़ी सी खराब सी गेंड नो बॉल का इशारा मिलेगी फ्री हिट एक महंगी डिलिवरी दे कर गई है मुफ्त की गेंद यानी की फ्री हिट करीबी मामला मिला भागे का साथ एक दम जड़ में थी ये यॉरकर बल्ले बाज को अता पता नहीं था गेंद का और इस दिनिंग की पहली विकेंड गेंद बाज के ना नया बल्ले बाज आया है क्रीज पर अब उमीद है कि ये टीम की उमीदों पे खरा उतरेगा करीज बाज दे जिए्टियों गॉरकर उप्षीन परा भाजब गाज बाजब बाज़गा लाजब ये लाज़फ़गफ रख च्वड़ब इस दिस धर पाज़गद पर ये रखिते पितनें बाज़ब चुशब पर बाजब पराईब लाजब क्या इतनी अद्वूद कैच पकड़ी जाएगी ऐसा सोचा नहीं था बल्ले बाज ने बढ़िया पकड़ा कैच को सिर्फ अपना रोल अदा करना है मैंते हैंनो स्लो एं स्टेड़ी विल्ड रेस फील्ड इंग यूनिट की बड़ी अपील लेकिन अंपायर ने नकार दिया नॉट आउट बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से जी बिल्कुल चुनाती दिया है उन्होंने अन फील्ड अंपायर के डिसीजन को खर्ड अंपायर की मांगी है मदद नॉट आउट करार दिया है बोलिंग चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है रिजबार बड़ी शॉट का प्यास थोड़ा नाजुक हातों से खेला और इस बार बड़ी शॉट का प्यास एक और नॉबाल ये एक्स्ट्रास बात में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को टाइम फॉर फ्री हेट अच्छा मौका है बल्लेबाजी यूनिट के लिए कुछ रन बटोरने का चौके के साथ ओवर समा बल्लेबाज बहुत खुश होंगे इस ओवर से क्या चौको की तिकडी लगा पाएंगे बल्लेबाज फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डंस टंस के ऊपर ओवर स्टेपिंग यानि की ओवर में एक्स्ट्रा बॉल नो बॉल बिसाइड की है अमपार और क्रीस पे खड़े बल्लेबाज के लिए है अब ये फ्री हेट मुफ्त की गेन थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका चौका बॉलिंग चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती रन अप मही थोड़ी सी गरबर थी कर गए थोड़ा सा ओवर स्टेब एक्स्ट्रा रन और एक्स्ट्रा गेन मिलेगी बल्लेबाजी टीम पर फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बदलेगा बल्लेबाज का इस गेंद को तारे में कर दिया है तब्दील ग्राविटेशनल फोर्स मिल गया है छे पहले गेर से सीधा छटे गेर में छे यह दो बहुत ही साधारण सी फिल्डिंग है एक्स्ट्रा रन दिये जा रहे हैं बोली चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है पिक्चर पर्फेक्ट शॉप यह तो थोड़ी सी खराब सी गेर नो बॉल का इशारा मिलेगी फ्री हे समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का टाइम भागेशाली की दुरगटना नहीं घटी एक और एक दो नहीं एक और एक ग्यारा हो सकते हैं ये दिखा रहे हैं दो बल्ले बास अच्छी साज़ेदारी बड़ी अंदाज में पूरी की है अर्ध शतक ये साज़ेदारी ये आउट करार दिया है अंपायर ने लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे प्राट्समें ने डिसाइड किया है कि डिसिजन को रिव्यू करेंगे तीजरे अंपायर को किया है इनवाल अंपायर को अपना डिसिजन बदलना होगा भड़िया फुट वर्क कलाईयों की कलाकारी ओवर की आफरी गेन देकर गई है चौका एक और ओवर के समापती और समय है बोलिम में चेंज का चलिए देखते हैं कि अपने आखरी स्पेल में क्या कारनामा करते हैं ये गेन बास पिक्चर परफेक्ट शॉट बूम पिक्चर परफेक्ट शॉट अब गोज दा फिंगर रगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे बल्ले बास ने फैसला किया है कि इस डिसीजन को वो रिव्यू करवाना चाहते हैं सटीक लाइन सटीक लेंथ कथिन सवाल नहीं था जवाब लेग बिपोर दस तप्स मिडल ओर का बल्ले बास अब बैदान पर है और उमीद यही है नियांतरा प्रदान करेंगे वो अपनी टीम को प्सक्राइब है उन्टाइब है वो, बाहब फ्सक्राइब है वो,